हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? तो यार आज है ना, हम जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा है कि carboxylic acid के सारे important reactions, mechanism and formulas and questions एक सिंगल शॉट में खत्म करने वाले हैं, ठीक है। यार esaral की रिवीजन सीरीज की यही खास बात है, जैसे बहुत सारा प्यार हमको मिल रहा है, बहुत सारा सपोर्ट हमको मिल रहा है, आप उसमें से कुछ आपके साथ शेयर करता हूं। जैसे अजय पाटिल बोलते हैं कि ये रिवीजन सीरीज जो organic chemistry की है मेरे को बहुत हेल्प कर रही है, I was not ready to revise it जब ये अपने आप से पढ़ रहे थे तब, because it would take a lot of time and revising chemistry from notes becomes boring. Proud that I chose eSaral for my repeat year. Wish me luck for JEE Advanced 2020. तो अजय पाटिल आपको बहुत बहुत ऑल द बेस्ट। फिर इसके बाद अंबरीश गाडगिल बोलते हैं most underrated educational channel for IIT JEE for the quality of content you provide, ठीक है। बेस्ट रिवीजन वीडियो है ये जीओसी का जो मैंने आज तक देखा है। आपने इतने सारे कंटेंट पूरा एक एक मैकेनिज्म के साथ इतने कम टाइम में कवर कर लिया। आप लोग तीन मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर डिजर्व करते हो। फिर बलवंत सिंह बोल रहे हैं कि best playlist ever in history of YouTube, और ये सारांश सर के रिवीजन जो फिजिक्स की रिवीजन सीरीज है उसके बारे में बोल रहे हैं। तो मेरा नाम प्रतीक गुप्ता है, आईआईटी बॉम्बे से ग्रेजुएट हूं and I am the co founder and director of eSaral and chemistry HOD, ठीक है। हजारों बच्चों को आज तक पढ़ाया है। और यार ये बात मेरे बारे में नहीं है, ये बात है एक महाबलिदानी टीम की। सारांश सर का मैंने अभी नाम लिया, उनकी ऑल इंडिया रैंक 41 थी JEE में, गूगल से उनको ओपन ऑफर लेटर है, वो सब छोड़ छुड़ा के आप लोगों के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं ताकि इंडिया के हर बच्चे को घर में बैठ के जो कोटा की बेस्ट टीम है, इंडिया की बेस्ट टीम है, वो जो पेडागॉगी है, वो जो फिलोसफी है जिससे आपकी पढ़ाई एकदम जीरो लेवल से हंड्रेड के लेवल पे पहुंच जाती है, वो मिले, है ना। उनकी ऑल इंडिया रैंक 41 थी IIT JEE के अंदर, बहुत बड़ी बात है। ऐसे टीचर्स आपको घर पे बैठ के मिल रहे हैं। मैथ्स अगर आपको पढ़नी है तो एनके गुप्ता सर esaral में मैथ्स पढ़ाते हैं, ठीक है। एनके गुप्ता सर कौन है? पिछले 30 साल से कोटा के अंदर तीन लाख बच्चे, चार लाख बच्चे अभी तक टोटल मिला के इतने सालों में पढ़ा चुके हैं, है ना। हजारों बच्चों की आईआईटी और में बहुत शानदार रैंक आई है, अंडर हंड्रेड की रैंक वाले बहुत सारे बच्चे हैं, डॉक्टर्स बनाया है, एलन करियर इंस्टीट्यूट में वाइस प्रेसिडेंट की तरीके से थे दस साल तक, ठीक है। वो एक पचपन साल की उम्र में जब रिटायर होने की उम्र है, उस उम्र में सब कुछ छोड़ छुड़ा के, करोड़ों का पैकेज छोड़ के आप लोगों को वन टू वन पर्सनलाइज्ड एकदम पढ़ाई मिले, बेस्ट रिसोर्सेज मिले, इसके लिए दिन रात लगे हुए हैं, ठीक है। esaral की टीम में ऑल इंडिया रैंक टू अर्पित माहेश्वरी सर भी है। यार आप सोच के देखो, ऑल इंडिया रैंक टू IIT JEE के अंदर दुनिया में कहीं भी जॉब की कमी नहीं है, कोई अपॉर्चुनिटी की कमी नहीं है, पर जो मिशन है ना esaral का कि हर बच्चे तक affordable, accessible and thoughtful education पढ़ानी है, उस मिशन को देख के खुद को नहीं रोक पाए और बच्चों की पढ़ाई को और पर्सनलाइज करने के लिए टेक की हेल्प से, ठीक है, और ज्यादा इंपैक्टफुल बनाने के लिए उन्होंने esaral की टीम को चुना। तो यार आप लोगों के लिए सारी चीजें चल रही है, ठीक है। आप esaral के ऐप इंस्टॉल कर सकते हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अभी आपको करने चाहिए वहां मिलेंगे, टेस्ट देने चाहिए वहां मिलेंगे, हर चीज esaral के ऐप में अवेलेबल है, यहां से आपको मिल जाएगी, ठीक है।
और रिवीजन सीरीज तो हमारी बहुत शानदार चल ही रही है, ठीक है। अब हमने carboxylic acid आज शुरू कर दिया है और आज ही खत्म भी हो जाएगा। तो हम इसका प्रिपरेशन मेथड देखने वाले हैं प्राइमरी एल्कोहल के द्वारा, जो एसिडिक KMnO4 या एसिडिक K2Cr2O7 कर देता है। ये चीज हम ऑलरेडी ऑक्सीडेशन रिएक्शन के वन शॉट कंप्लीट रिवीजन में हम देख चुके हैं, इसलिए हम इसको जल्दी जल्दी निकालेंगे। RCH2OH पे जब हम एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ये कौन है, सोआ, सोआ मतलब स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो ये बना देगा पहले एल्डिहाइड, फिर और ज्यादा ऑक्सीडाइज हो जाएगा एल्डिहाइड और फाइनली बन जाएगा हमारे पास एसिड। क्या बन जाएगा हमारे पास? Carboxylic acid बन जाएगा, ठीक है। तो आप एल्कोहल से एसिड बना सकते हो सोआ को यूज करते हुए। आप एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन कर सकते हो, बहुत सारे टेक्निक होती है एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करने के लिए, जैसे टॉलेंस रिएजेंट होता है, फेलिंग होता है, बेनेडिक्ट होता है, शिफ होता है, ये सब एल्डिहाइड को एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। तो एक आध एग्जांपल हम ले लेते हैं। अमोनिकल क्या AgNO3 को हम लेते हैं, मतलब Tollens reagent. This is silver mirror test, one of the most important POC test. कुछ बच्चे बोलते हैं कि पीओसी का रिवीजन नहीं हुआ, भैया साथ साथ में कराता जा रहा हूं। एल्डिहाइड की पीओसी का पूरा इतना डिटेल में मैंने आपको बताया, हर lecture के साथ साथ पीओसी साथ में चलती जा रही है, ठीक है, इसका ध्यान रखिएगा। H प्लस दे देते हैं, RCOOH बन जाता है। फिर हम यहाँ पे टॉलेंस रिएजेंट को यहां से बेंजल्डिहाइड बनाने का आपको तरीका बता रहा हूं, तो यहां से आपका बेंजल्डिहाइड बन जाएगा, ठीक है। बेंजल्डिहाइड के बाद बेंजल्डिहाइड से sorry benzoic acid, benzoic acid बताने का ये तरीका है। तो हम बेंजल्डिहाइड पे टॉलेंस रिएजेंट यूज कर लेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, दिस इज बेंजोइक एसिड. ये क्या है, बेंजोइक एसिड है। अब बच्चों को ये तकलीफ होती है कि सर इतने सारे रिएक्शन है, हम कैसे याद करें, भूल जाते हैं। तो मैंने एक महामंत्र बनाया था, समझो देखो याद करो। क्या था महामंत्र? समझो सबसे पहले, फिर निहारो, आहा हा क्या लग रहे हो आज, फिर याद करो, ठीक है। क्या है महामंत्र? एस डी वाई। सबसे पहले आपको समझना है कि ये रिएक्शन में चल क्या रहा है, ताकि एक फील डेवलप हो जाएगी, एक पैटर्न डेवलप हो जाएगा। फिर आपको उसको देखना है पांच से दस बार अपनी कॉपी के अंदर लिखा हुआ, तब तक याद नहीं करना है। एक बार उसके बाद नेचुरल तो हो जाओ, एक बार वो चीज आपकी देखी भाली तो हो जाए, फिर तीसरे स्टेप में जाके याद करना है। तो 90% वर्क तो यहीं पे खत्म हो जाता है। अगर ये कर भी नहीं पाए तो एग्जाम में क्वेश्चन तो फोड़ दोगे। याद क्यों करना है? ताकि जल्दी हो जाए, इसलिए नहीं कि हमको आता नहीं है, याद इसलिए करना है ताकि चीजें हमारी जल्दी हो जाए, ठीक है। तो ये ऑर्गेनिक का महामंत्र है, है ना। चलिए एल्कीन्स का ऑक्सीडेशन हम करा देते हैं, तो आप कॉन्सेंट्रेटेड KMnO4 OH माइनस, ये बेयर्स रिएजेंट है, इसके साथ रिएक्शन करवा लो तो आपके साथ RCOOH और R dash COOH बन जाएगा। ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस करा लो, ठीक है, H3 मतलब O3 की प्रेजेंस में H2 भी यहाँ पे हम डिस्टिल करा लेते हैं इसके साथ, तो क्या बन जाता है, क्या बनेगा बोल के बताओ जल्दी से।
एसिड बन जाएगा, ठीक है, R C O H plus R dash C O O H. जब भी इस एल्कीन से एल्डिहाइड बनेगा और हमने ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस करा रखा है तो एल्डिहाइड से एसिड भी बन जाएगा। क्या बन जाएगा? एल्डिहाइड से एसिड भी बन जाएगा, ठीक है। चलिए आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का कार्बोक्सिलेशन करा लो। आर बी आर पे मैंने एमजी ड्राई ईथर का रिएक्शन कराया, क्या बनेगा? ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, मतलब आर एम जी बी आर। इसको आप सी ओ टू पे अटैक कर दो, आर पे माइनस है, ये C double bond O, C double bond O, R minus जाएगा, ये बॉन्ड टूटेगा, क्या बन जाएगा? R C double bond O, O minus. फिर आप इसको एच प्लस दे दो, इसको एच प्लस देने के बाद कैसे दोगे एच प्लस? पानी के साथ रिएक्शन करवा दो, क्या बन जाएगा? एसिड बन जाएगा। क्या मिल गया हमको? एसिड मिल गया। तो आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से भी इसको बना सकते हो। ये सारी ऑलरेडी देखी हुई चीज है। ऑर्गेनिक की यही ब्यूटी है। मैं हमेशा बोलता हूं कि ऑर्गेनिक को अगर आपको फोड़ना है तो पूरे एक साथ पढ़ना पड़ेगा। दो टॉपिक इधर के पढ़ लिए, फिर दो टॉपिक उधर के, फिर दो टॉपिक उधर के, तो काम नहीं चलेगा। सारे टॉपिक्स को एक साथ पढ़ना पड़ेगा, तब जाके आपका रिवीजन शानदार तरीके से होगा, ठीक है। आप एसाइल डेरिवेटिव्स carboxylic acid के, उनका हाइड्रोलिसिस करा सकते हो। जैसे ही एसाइल क्लोराइड है, इसका हाइड्रोलिसिस करा दो, ये इधर अटैक करेगा, एस एन ई मैकेनिज्म के थ्रू क्लोरीन बाहर हो जाएगा और एसिड बन जाएगा, और साथ में क्या बनेगा? एच सी एल, ठीक है। सिमिलरली आप ये एनहाइड्राइड पे भी ये काम करा सकते हो, आर सी ओ ओ एच और आर सी ओ एच, दो आर सी ओ ओ एच बन जाएंगे। एनहाइड्राइड कैसा दिखता है? एनहाइड्राइड कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। आ रहा है समझ में? जब हम इसको कराएंगे तो ये बॉन्ड इधर से टूटेगा, इधर OH लगेगा और इधर H लगेगा। पानी के साथ रिएक्शन करवाया है कि नहीं करवाया है? बिल्कुल करवाया है साहब, ठीक है। चलिए, ये एसिडिक मीडियम में होता है, इसका ध्यान रखना, ठीक है ना। R C O O R dash plus H two O, ये एस्टर का हाइड्रोलिसिस है, वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन, ये भी एसिडिक मीडियम में होता है। क्या बन जाएगा? R C O O H plus R O H. क्या बन जाएगा? R C O O H plus R O H, ठीक है ना। अमाइड का जब आप कराओगे एच टू ओ के साथ तो H plus और हीट, ठीक है, तो यहां पे क्या होगा कि इधर से बॉन्ड टूटेगा, यहां पे OH और यहां पे H, तो क्या बन जाएगा? R C O O H acidic medium में तो बनेगा एन एच फोर प्लस। क्यों? क्योंकि एन एच थ्री है, इसके बाद लोन पेयर है, H plus है, ये इलेक्ट्रॉन लेने वाला, ये इलेक्ट्रॉन देने वाला, दोनों के बीच में मेल मिलाप होगा, बातचीत होगी और दोनों एक हो जाएंगे, जोड़ी बन जाएगी, जबरदस्त जोड़ी, ठीक है। चलिए साइनाइड का हाइड्रोलाइसिस करा लो डाइल्यूट एसिड के साथ, तो करा लेते हैं। तो इसमें क्या होता है, R C triple bond N, यहाँ पे आता है तीन ओ एच, इस कार्बन पे तो तीन ओ एच लगते हैं जब हम हाइड्रोलिसिस कराते हैं, और इस नाइट्रोजन पे तीन एच लगते हैं। एक कार्बन पे तीन ओ एच होते हैं तो दो ओ एच मिलके एक पानी बाहर, तो R C O O H plus N H three आपका बन जाएगा। क्या बन जाएगा? R C O O H plus N H three. R C O H तो लिखा हुआ है, एन एच थ्री मैं लिख देता हूं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। एल्काइल बेंजीन को आप ऑक्सीडाइज करा लो, ये वो है कि जब भी यहाँ पे बेंजाइलिक पोजीशन पर एक भी अल्फा हाइड्रोजन हुआ तो ये टूट के बेंजोइक एसिड बना लेता है। क्या बना लेता है ये? बेंजोइक एसिड। क्या बनाएगा? बेंजोइक एसिड बना लेगा। ठीक है, चलिए, ये पोलर सब्सटेंसेस हैं और एक दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड्स बना सकते हैं। कौन? Carboxylic acids. क्या बना लेते हैं ये एक दूसरे के साथ? Carboxylic acid बना लेते हैं। इसलिए कैसे एग्जिस्ट करते हैं? डाइमर के तरीके से। ये चीज लिक्विड सॉल्यूशन के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। लिक्विड सॉल्यूशन में हम वो वेंट ऑफ फैक्टर का देखते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे आई की वैल्यू बहुत डिपेंड करती है कि आपका डाइमर है कि मोनोमर है कि टूट जाएगा कि क्या होगा। तो ये वहाँ पे हमको ये इंफॉर्मेशन बहुत काम की है कि COOH मतलब जो अपने कार्बोक्सिलिक एसिड्स होते हैं वो जनरली डाइमर की फॉर्म में रहते हैं। ठीक है, चलिए इस तरीके से यहाँ पे सिक्स मेंबर रिंग बन जाती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण। क्या हो रहा है यहाँ पे? एच बॉन्डिंग हो रही है। क्या हो रहा है? ये क्या हो रहा है भैया? एच बॉन्डिंग हो रही है, इसलिए क्या बना लिया? डाइमर बना लिया। क्या बना लिया भाई? डाइमर बना लिया। चलिए बहुत सही। मेल्टिंग पॉइंट की अगर हम बात करें तो एक चीज हमको ध्यान रखनी है कि वो carboxylic acid जिनमें even number of carbon compound हो, कार्बन एटम होते हैं, उनका मेल्टिंग पॉइंट, उनका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है ऑड नंबर वाले कार्बन एटम्स के carboxylic acid के कंपैरिजन में। This is because of packing. Detail में नहीं जाएँगे, सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि इवन नंबर वालों का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है ऑड नंबर वाले carboxylic acid से। और ऐसा कब होता है? एडजेसेंट में होता है। सर ये क्या बोल रहे हो? मतलब जो दो कार्बन का carboxylic acid है और तीन कार्बन का carboxylic acid है, उसमें दो कार्बन का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा। आप ऐसे रैंडमली कंपेयर नहीं कर सकते कि दो कार्बन और पंद्रह कार्बन के बीच में कंपेयर करने लग गए, नहीं, फिर तो पंद्रह कार्बन का ज्यादा होगा। मॉलिक्यूलर वेट बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, तो मॉलिक्यूलर वेट जिसका ज्यादा होता है जनरली मेल्टिंग पॉइंट उसका ज्यादा होता है। तो हमारी कैलकुलेशन के हिसाब से तो जब मैं टू कार्बन और थ्री कार्बन में कंपैरिजन करूँगा तो थ्री कार्बन का होना चाहिए था, पर जब हम एडजेसेंट इवन एंड ऑड देखते हैं तो वहाँ पे इवन का ज्यादा होता है। ठीक है, तो कंपेयर उसी को करेंगे जो कंपेरेबल है। दो हाथियों के बीच में कंपेयर करेंगे, एक चींटी और एक हाथी के बीच में कंपेयर नहीं करेंगे। ठीक है, चलिए, such effect is observed in first ten members of the homologous series. ये सिर्फ फर्स्ट टेन मेंबर्स मतलब HCOOH से लेकर और C10 वाला जो अपना carboxylic acid का होमोलोग होगा सिर्फ वहीं पे ऑब्जर्व होगी। C11 एंड C12 में नॉट एप्लीकेबल है, मतलब C11 जिसमें 11 कार्बन है carboxylic acid में और C12 मतलब जिसमें 12 कार्बन है carboxylic acid में, ये वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं है। चलिए बहुत बढ़िया।
ये एक रिएक्शन है बहुत अच्छा। जब हम इस तरह का कंपाउंड लेते हैं, ये बेंजोइक एसिड में एक और हमने COOH लगा रखा है, ठीक है, प्लस इसका NH3 के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो ये एसिड ये बेस बन जाएगा अमाइड। दोनों तरफ क्या बन गया, अमाइड बन गया। जब हम यहां से हीट करते हैं तो दो मॉलिक्यूल पानी के बाहर निकल जाते हैं, ठीक है, और क्या बन जाता है, मतलब ये तो एक सॉल्ट बना था बेसिकली। जब हम हीट करते हैं तो दो पानी के मॉलिक्यूल बाहर निकलते हैं और इस तरह का कंपाउंड बन जाता है जिसको थैलेमाइड बोला जाता है। नाम याद रखना इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। वो जो कॉमन नाम की मैं लिस्ट बनवाता चल रहा हूं शुरुआत से, जो लोग एकदम शुरू से फॉलो कर रहे हैं, अच्छा जो लोग शुरू से फॉलो नहीं कर रहे और देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा अपनी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की रिवीजन सीरीज का, ठीक है। तो ये अपना थैलेमाइड है। जब हम इसको स्ट्रांगली हीट करेंगे, काफी जोर शोर से इसको हीट करेंगे, तो यहां से NH3 बाहर निकल जाता है, ये NH3 बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये नाइट्रोजन इस पे अटैक कर देगा और क्या बन जाएगा अपना, इस तरीके का कुछ कंपाउंड बन जाएगा जिसको हम क्या बोलते हैं, थैलीमाइड। थैलीमाइड और थैलामाइड अलग अलग कंपाउंड है, थैला और थैली दोनों अलग अलग चीजें होती है, वैसे ही थैलामाइड और थैलीमाइड दोनों अलग अलग चीजें होती है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। पता चला थैलामाइड और थैलीमाइड में कोई डिफरेंस ही नहीं समझा है तो थैला और थैली दोनों बुरा मान जाएंगे, समझ रहे हो। तो थैलामाइड अलग कंपाउंड है, थैलीमाइड अलग कंपाउंड है। चलिए बहुत बढ़िया। COOH ग्रुप को इन्वॉल्व करते हुए जो रिएक्शन है अब उनको देख लेते हैं। सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन, पूरा यहाँ पे CO2 ही बाहर हो जाता है जब हम NaOH और CaO की प्रेजेंस में हीट करते हैं carboxylic acid के कंपाउंड्स को, ठीक है। तो रिएक्शन लिख लेते हैं, RCOH सोडा लाइम हीट, तो RH बन जाएगा और क्या बन जाएगा, CO2 गैस बन के बाहर। तो ये रिएक्शन काफी अच्छा है क्योंकि इसमें गैसियस कंपाउंड बन रहा है, तो ली चैटलियर प्रिंसिपल के मदद से हम ये बोल सकते हैं कि रिएक्शन बहुत आगे जाएगा क्योंकि आप प्रोडक्ट को निकालते जा रहे हो, ठीक है। तो ये अपना सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन हो गया। हंस डीकर रिएक्शन ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो जब हम Ag2O के साथ इसका रिएक्शन कराते हैं तो RCOO माइनस Ag प्लस बनता है, हेलो एल्केन हेलो एरीन के रिवीजन में देख लिया था। फिर जब Br2 CCl4 के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो RBr बन जाता है। क्या बन जाता है, RBr बन जाता है, CO2 गैस बाहर और AgBr बन जाता है। तो एक Br को कार्बन ने पकड़ लिया, एक Br को सिल्वर ने पकड़ लिया और एक कार्बन दोनों ऑक्सीजन को पकड़ के छू मंतर, एक गाना है बहुत शानदार छू मंतर, ठीक है, आया समझ में। तो ये क्या है, हंस डीकर रिएक्शन। क्या है ये, हंस डीकर रिएक्शन। चलिए अब ये इस, इस रिवीजन लेक्चर की one of the most important reaction है, very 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 important reaction, ठीक है।
इसको शॉर्ट में बोला जाता है। आप में से ज्यादातर लोग इसको एच वी जेड रिएक्शन के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? एच वी जी। कुछ लोग इसको एच वी जी, फैशनेबल है ना ये एच वी जी, ओ ओ ओ, ठीक है। तो एच वी जेड रिएक्शन या एच वी जी रिएक्शन के नाम से इसको जाना जाता है, हेल वोल्हार्ट जेलिंस्की रिएक्शन। इस रिएक्शन में हम क्या कराते हैं? Carboxylic acid ग्रुप के अल्फा कार्बन पे हम हेलोजनेशन करा देते हैं। क्या करा देते हैं? हेलोजनेशन करा देते हैं, alpha halogenation of carboxylic acid. तो ये आपने carboxylic acid लिया है, ये इसकी अल्फा पोजीशन है। जब आप रेड फॉस्फोरस बी आर टू का रिएक्शन करवाते हो किस पे? Carboxylic acid कंपाउंड पे, तो अल्फा पोजीशन पे एक हाइड्रोजन की जगह पे आपका हेलोजन जुड़ जाता है। तो ये क्या हो गया? अल्फा ब्रोमो एसिड। ये कार्बन नंबर वन, ये अल्फा कार्बन और ये बीटा कार्बन, ठीक है। तो अल्फा पे क्या जुड़ गया? ब्रोमीन, इसलिए इसको क्या बोला जा रहा है? अल्फा ब्रोमो एसिड। क्लोरीन जुड़ जाता तो अल्फा क्लोरो एसिड, समझ रहे हो? ठीक है। तो इस रिएक्शन की कुछ एक खास बातें हैं। अगर हमने बहुत बहुतायत में ब्रोमीन को ले रखी है, मतलब बहुत सारा हमने हेलोजन ले रखा है, तो मोनो सब्स्टिट्यूशन के बाद डाई सब्स्टिट्यूशन, ट्राई सब्स्टिट्यूशन भी हो जाएगा। मतलब अगर मान लो आपके पास ये कंपाउंड है, ठीक है, और यहां पे दो हेलोजन है, मतलब दो हाइड्रोजन है, और हमने एक्सेस में अपना अटैकिंग रिएजेंट लिया हुआ है। हमने क्या लिया हुआ है? एक्सेस में रेड फॉस्फोरस और बी आर टू लगा हुआ है। तो हम जब इसको ऑब्जर्व करेंगे तो यहां पे जो प्रोडक्ट बनेगा, यहां पे दो बी आर अपने जुड़ जाएंगे। क्या होगा? दो बी आर जुड़ जाएंगे। तो ये सिर्फ मोनो सब्स्टिट्यूशन पे रिएक्शन नहीं रुकेगा। तो अगर आपको एक्सेस दिया हुआ है तो आपको जितने भी अल्फा एच प्रेजेंट है सबको रिप्लेस मार के वहां पे ब्रोमीन लगा देना है। जैसे मान लो अपना कुछ इस तरीके का कंपाउंड है, यहां पे सी ओ एच है, तो यहां पे भी दो ब्रोमीन जुड़ जाएंगे और यहां पे भी दो ब्रोमीन जुड़ जाएंगे। हर केस में नहीं, कब? जब एक्सेस में ब्रोमीन दिया हुआ है। कब जुड़ेंगे? जब एक्सेस में ब्रोमीन दिया हुआ है। तो इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? एच वी जी रिएक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एच वी जी। तो अब हम C H three C O H को रेड फॉस्फोरस बी आर टू यहां पे एक्सेस में नहीं दिया है, तो सिर्फ हम एक ही रिप्लेसमेंट कराएंगे, फिर उस पर हम एन एच थ्री का अटैक करा देंगे। क्यू बताना है, पी और क्यू क्या है। तो देखो सबसे पहले आप इस पे रिएक्शन करवाओगे तो सी एच थ्री में एक हाइड्रोजन की जगह क्या आ जाएगा? ब्रोमीन आ जाएगा। जब मैं इसको एन एच थ्री के साथ हीट करूंगा तो क्या होगा कि इधर भी एस एन टू रिएक्शन हो जाएगा और यहां पे एस एन ए रिएक्शन हो जाएगा। यहां पे तो एन एच थ्री सीधा आके पीछे से धक्का मार के बी आर को बाहर, तो एक एन एच टू इधर और इधर एस एन ए रिएक्शन के थ्रू इस कार्बन पर अटैक करके यहां से किसको बाहर निकाल दिया जाएगा? ओ एच को बाहर निकाल के एन एच लग जाएगा। तो आपके पास दो दो एन एच टू ग्रुप यहां पे जुड़ गए हैं। ठीक है, आ रहा है समझ में? क्लियर है? तो एक जगह तो एस एन टू हुआ, एक जगह एस एन ए हुआ, दोनों जगह सब्स्टिट्यूशन हुआ। ठीक है, चलिए C H three C H two C O H red phosphorus B R two P plus Q, ये क्वेश्चन आपको करना है। यहाँ पे दो प्रोडक्ट बनेंगे, करो, फिर मिलते हैं।
बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे कि सर एक ही तो प्रोडक्ट बनेगा, सर दो प्रोडक्ट तो हमसे बन ही नहीं रहे हैं, सर कैसे हो सकता है। कुछ कुछ लोग बोलेंगे कि एक प्रोडक्ट वो जिसमें एक ब्रोमीन है सब्स्टिट्यूटेड और एक प्रोडक्ट वो जिसमें दो ब्रोमीन है। नहीं, मैंने एक्सेस दिया ही नहीं, ब्रोमीन तो एक ही सब्स्टिट्यूट होगा। तो आप लोग हर बार ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म को भूल जाते हो। यहां पे जो ब्रोमीन लगेगा तो ये जो अपने कायरल भाई साहब हैं, क्या बोला मैंने, कायरल भाई साहब, सर ये तो कार्बन है, अरे ये बाद में कायरल ही हो जाएंगे, समझ रहे हो। Red phosphorus B R two, this has become chiral, तो इसके प्लस और माइनस दोनों फॉर्म होंगे तो कितने प्रोडक्ट बनेंगे, दो ही दो ही प्रोडक्ट बन जाएंगे। कितने, दो प्रोडक्ट बन जाएंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। तो बहुत मजा आ रहा है यार, ये बहुत शानदार सा चैप्टर है, इजी सा चैप्टर है carboxylic acid वाला। चलिए आगे चलते हैं। तो देखो और क्वेश्चन करते हैं। मान लो हमारे पास ये है बेंजोइक एसिड, इस पे हम रेड फास्फोरस और बी आर टू कराते हैं तो क्या एच वी जेड होगा? मैं बोलूंगा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि अल्फा हाइड्रोजन ही नहीं है, तो बिना अल्फा हाइड्रोजन के एच वी जेड नहीं होता। तो एच वी जेड को क्या चाहिए? अल्फा हाइड्रोजन चाहिए। क्या चाहिए एच वी जेड को? Alpha hydrogen. चलिए बहुत बढ़िया, कोई रिएक्शन नहीं होगा। चलिए तो एक क्वेश्चन करते हैं, बहुत शानदार क्वेश्चन है। मान लो हमने NH3 कराया है, यहाँ पे हमने NH3 लिया हुआ है। अब ये NH3 कहां पे जाएगा अटैक करने भाई? यहां पे जाएगा, क्योंकि इधर SN2 reaction possible है। तो इधर जाके ये SN2 reaction करके ऐसा कुछ हमारा कंपाउंड बना देगा which is alpha amino acid. ये क्या है? अल्फा अमीनो एसिड है। ये अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर है। अब जस्ट थोड़े टाइम बाद हम बायोमोलिक्यूल का रिवीजन करेंगे तो वहां पे आपको ये चीज काम आ जाएगी। ठीक है, आप इसके बाद OH लेते हो, KOH, तो यहाँ पे OH माइनस है, so this is a nucleophile, तो ये जाएगा Cl को रिप्लेस मार के अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड बना देगा। क्या बना देगा ये? अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड बना देगा। अब इसकी जगह मान लीजिए हम अल्कोहलिक KOH लेते हैं, so this is a elimination reagent. ये क्या है? ये एलिमिनेशन कराता है, एलिमिनेट कर देता है। किसको एलिमिनेट करेगा भैया? एक Cl और एक हाइड्रोजन को। क्या बना देगा? Alpha beta unsaturated acid. Alpha beta unsaturated acid मतलब सर ये अल्फा है, ये बीटा है, तो अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड बना देगा। ठीक है, KCN का रिएक्शन करवाएंगे तो सबसे पहले SN2, फिर इसका हाइड्रोलिसिस करा देंगे। तो CN का हाइड्रोलिसिस जब कराते हैं तो इस पे तीन OH, इस पे तीन H, तीन OH में से एक पानी बाहर, इधर COOH प्लस NH3 आपका बन जाएगा और यहाँ पे NH3 भी आपको मिलेगा। और एसिडिक मीडियम है तो वो फाइनली H प्लस के साथ मिलके क्या बना लेगा? H4, NH4 प्लस यहाँ पे बना लेगा। ठीक है, आ रहा है समझ? इतना आसान होता है। चले आगे, चलिए।
अब एक क्वेश्चन, इस कंपाउंड को देख के आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि दिस इज मेटा डायरेक्टिंग। हम यहाँ पे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की बात कर रहे हैं। हम यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं? यहाँ पे ईएसआर होगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या देगा, ये एक NO2 प्लस स्पीशीज देता है, कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 और कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 से NO2 प्लस जनरेट होता है। NO2 प्लस किसकी खोज में है कि यार मेरे को कोई इलेक्ट्रॉन दे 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 दे, तो ये कहां जाएगा, मेटा पे। क्यों? क्योंकि ये एक माइनस एम ग्रुप है। ऑर्थो और पैरा की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसने अपनी तरफ खींच रखी होगी, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे ज्यादा कहां पे होगी, ये मेटा पोजीशन पे। तो NO2 कहां पे अटैच होगा, मेटा पोजीशन पे अटैच होगा, ठीक है। चलिए PHCOH Br2 FeBr3, यहां पे भी जब हम रिएक्शन कराएंगे तो एक Br प्लस बनता है। सिमिलरली क्या बन जाएगा, मेरा मेटा ब्रोमो बेंजोइक एसिड बन जाएगा। मेटा पे ब्रोमो लगेगा, ठीक है, बेंजोइक, बेंजोइक आई ऊपर डॉट एसिड, क्या बन जाएगा, मेटा ब्रोमो बेंजोइक एसिड बन जाएगा। तो इसका ध्यान रखना, जो अपना, अ, बेंजोइक एसिड वाला ग्रुप होता है वो क्या होता है, मेटा डायरेक्टिंग होता है। क्या होता है वो, मेटा डायरेक्टिंग होता है। चलिए बहुत बढ़िया। अब अल्फा बीटा और गामा हाइड्रोक्सी एसिड को जब हम हीट करते हैं, अब हम नेक्स्ट देखने वाले हैं very important, very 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 important heating effect, अलग अलग टाइप के कार्बोक्सिलिक एसिड्स पर हीटिंग इफेक्ट। सबसे पहले alpha beta and gamma hydroxy acid पर, जब हम अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड मतलब अल्फा पोजीशन पर हाइड्रोक्सी लगा है, इसको हीट करते हैं तो क्या बनता है, तो अपना लैक्टाइड बन जाता है। क्या बन जाता है, लैक्टाइड। दो मॉलिक्यूल में से, दो मॉलिक्यूल में से एक पानी, एक वाटर, क्या निकला यहां पे, दो मॉलिक्यूल में से एक पानी का मॉलिक्यूल निकल गया, ठीक है। क्या निकला, दो वाटर मॉलिक्यूल, दो, अ, अपने अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड में से एक पानी का मॉलिक्यूल निकल के लैक्टाइड आपका बना, ठीक है। अब हम एक काम करते हैं कि ये तो अल्फा की बात हुई, अब हम बीटा हाइड्रोक्सी एसिड लेते हैं। ये अल्फा पोजीशन, ये बीटा पोजीशन, बीटा पे OH है, तो यहां पे क्या होगा कि अल्फा बीटा अनसैचुरेशन हो जाएगा, E2 रिएक्शन यहां पे हो जाता है। क्या हो जाता है, E2 रिएक्शन हो जाता है। हीट करने पर E2 रिएक्शन। अब आपको पूछना चाहिए कि सर, मैं बोलूंगा हाँ सर, यहां पे पिछली बार की तरह लैक्टाइड क्यों नहीं बना, क्योंकि अगर हम लैक्टाइड बनाते तो 8 मेंबर्ड रिंग बनती। ये कॉमन थीम है पूरे हीटिंग इफेक्ट की, 8 मेंबर्ड रिंग नहीं बन सकती, नहीं बन सकती, चाहे येलो से बोल लो, चाहे ब्लू से बोल लो, चाहे व्हाइट से बोल लो, नहीं नहीं नहीं, अभी नहीं, अभी करो इंतजार। तो ये 8 मेंबर्ड रिंग नहीं बनाएगा, 6 मेंबर्ड रिंग के बाद वाली रिंग्स स्टेबल नहीं होती हैं, ठीक है। तो यहां पे क्या होगा कि E2 रिएक्शन के थ्रू अल्फा बीटा पे अनसैचुरेशन आ जाएगा, किसमें, बीटा हाइड्रोक्सी एसिड्स में। अब मान लो गामा हाइड्रोक्सी एसिड हुआ तो यहां पे ये इधर से अटैक करके इसको बाहर निकाल सकता है, किसको, ये वाले पानी को। तो ये पानी बाहर निकल जाएगा, कंपाउंड हमारा क्या बन जाएगा, कुछ कुछ टाइप का हमारा ये फ्यूरान बन जाएगा, फ्यूरानिक कंपाउंड बन जाएगा। क्यों? क्योंकि सर फाइव मेंबर रिंग बनी है। आप लोग एकदम सही बोल रहे हो, कभी-कभी आप भी सही बोल लेते हो यार, ऐसा कुछ नहीं है कि हमेशा गलत ही बोलते हो, नहीं नहीं, कभी-कभी सही बोलते हो, ठीक है। अब सर आपने यहाँ पे ऐसा क्यों कर दिया, यहाँ पे भी तो अल्फा बीटा अनसैचुरेशन मतलब अनसैचुरेटेड कंपाउंड बन सकता था, बन सकता था, पर यहाँ पे क्योंकि फाइव मेंबर रिंग बनाने की पॉसिबिलिटी है इसलिए रिएक्शन इस रास्ते से गया, ना कि अनसैचुरेशन उस रास्ते से लेके आया। अनसैचुरेशन तो यहाँ पे भी आया, ठीक है, एक एक्स्ट्रा अनसैचुरेशन आया। पहले यहाँ पे du is equal to one था, यहाँ पे du is equal to two है, पर यहाँ पे अनसैचुरेशन आया via a ring and not a double bond, ठीक है, क्लियर। तो अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड के अंदर क्या हुआ, लैक्टाइड बना। बीटा हाइड्रोक्सी एसिड के अंदर क्या हुआ, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड बना। और गामा हाइड्रोक्सी एसिड के अंदर क्या हुआ, आपका ये फ्यूरानिक कंपाउंड बना, ठीक है। चले आगे, तो यह तो हमने हाइड्रोक्सी एसिड के बारे में देखा। अगले सेट ऑफ कंपाउंड हम लेंगे alpha beta and gamma halo carboxylic acid, और इनका रिएक्शन हम एक्वस NaOH के साथ कराएँगे, मतलब OH माइनस स्पीशीज, तो नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज। देखते हैं क्या होता है। सबसे पहले अल्फा लेते हैं, तो जब भी हम अल्फा लेंगे तो होगा क्या कि यहाँ पे आके SN2 अटैक होके Br बाहर, ये टाइप की स्पीशीज बन जाएगी। क्या बाहर निकला यहाँ से, ब्रोमीन। अगला जब हम लेंगे तो होगा क्या कि यहाँ से OH माइनस जब हम बाहर OH माइनस लेंगे तो अब यहाँ पे E2 रिएक्शन हो जाएगा, क्योंकि इधर डबल बॉन्ड आना पॉसिबल है। क्या हो जाएगा, E2। देखो यहाँ पे हीट है तो हीट में हमेशा E2 फेवर होता है। अब आप बोलोगे सर पीछे क्यों नहीं हुआ, तो मैं बोलूँगा कि भाई समझना ध्यान से, यहाँ पे मैं E2 कराता तो हमारे साथ क्या बन जाता, सारी सूटेबल कंडीशन नहीं थी ना, उतना ज्यादा स्टेबल हमारी एल्कीन नहीं बन रही है। क्या नहीं बन रही है, एल्कीन नहीं बन रही है, इसलिए हम यहाँ पे क्या करा लेते हैं, सब्स्टिट्यूशन। पर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो काफी स्टेबल एल्कीन बन रही है, क्योंकि तीन अल्फा हाइड्रोजन है। क्या है, तीन अल्फा हाइड्रोजन भी यहाँ पे प्रेजेंट है। तो बीटा हेलो एसिड के केस में एल्कीन बन जाती है। क्या बन जाती है, एल्कीन बन जाती है। और साथ में हम यहाँ पे अगर मान लीजिए ये गामा हेलो एसिड लेंगे तो क्या होगा, गामा हेलो एसिड के केस में यहाँ से सबसे पहले OH माइनस इस H प्लस को खाएगा, ठीक है, ये इधर वाले कार्बन पर अटैक करके ब्रोमीन को बाहर निकाल देगा, तो अपना क्या बन जाएगा, साइक्लाइजेशन हो जाएगा अल्फा हेलो एसिड का। तो यहाँ पे हर केस में अलग-अलग रिएक्शन होता है। डिटेल में, डेप्थ में मैकेनिज्म लेक्चर में आपको मिल जाएगी जब आप ऐप इंस्टॉल करोगे। यहाँ पे हम रिवीजन कर रहे हैं, मैं बार-बार इसलिए याद दिला देता हूँ ताकि आप लोग को ऐसा ना लगे कि बहुत डिटेल में नहीं पढ़ाया। अभी डिटेल में पढ़ाने का पॉइंट ही नहीं है, ये तो रिवीजन है, ठीक है। तो इसको समराइज कर लेते हैं, रिवीजन के अंदर रिवीजन कर लेते हैं। अल्फा हेलो एसिड हमने लिया तो सब्स्टिट्यूशन लिया हुआ, बीटा हेलो एसिड लिया तो एलिमिनेशन हुआ, और अगर हमने गामा हेलो एसिड लिया तो आपको दिख रहा है यहाँ पे साइक्लाइजेशन हुआ। तो जो हाइड्रोक्सी एसिड के केस में हुआ था ये हेलो एसिड के केस में भी ऑलमोस्ट सिमिलर चीजें ही हुई, ठीक है। चलिए अब ये एक बहुत शानदार सवाल है। C S three C H O पे एच सी एन का आप रिएक्शन करवाओगे तो क्या बनेगा, साइनोहाइड्रिन। साइनोहाइड्रिन का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे आपका C S three C H O H C N बन जाएगा। क्यों यार, ये बहुत आसान आसान सवाल पूछ लेते हो आप कभी कभी। यहाँ पे एच प्लस आएगा इसके पास, तो यहाँ पे प्लस आ जाएगा, ये बोलेगा नहीं हो सकता, बॉन्ड को ऊपर तोड़ लेगा, कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो अपना ये बना OH, इधर आया कार्बन, इस पे आया पॉजिटिव चार्ज, आसपास सी एन माइनस घूम रहा होगा, इस पे अटैक करके आपका क्या बना लेगा, साइनोहाइड्रिन बना लेगा। तो ये क्या होता है, दिस इज साइनोहाइड्रिन। अब आप इसका साइनोहाइड्रिन का जब भी हाइड्रोलिसिस कराते हो तो साइनाइड का हाइड्रोलिसिस होगा, क्योंकि H प्लस कहां पे जाएगा, जहां पे डेल्टा प्लस सबसे ज्यादा है। डेल्टा प्लस साइनाइड के कार्बन पे होगा, क्योंकि वो ट्रिपल बॉन्डेड नाइट्रोजन एटम के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहां पे गया, इसका हाइड्रोलिसिस हुआ तो क्या बन गया, अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड। क्या बना, अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड। और जब हम अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड को हीट करते हैं तो हमारा लैक्टाइड्स बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं, लैक्टाइड्स बन जाते हैं। And this is optically inactive. क्यों? क्योंकि यहां पे कॉस है। क्या है, कॉस। इधर से आप ऊपर की तरफ जाओगे फॉरवर्ड डायरेक्शन में C S three, same direction में नीचे आने पर सी एस थ्री, आपको कॉस यहां पे दिख रहा है, ठीक है। तो यार इतना शानदार क्वेश्चन है, this is advanced level question. वैसे भी मोर देन वन करेक्ट है, ये एडवांस्ड लेवल का क्वेश्चन है। आपको देखो कितनी सारी चीजें आनी चाहिए। पहले आपको ये इस तरह का एच सी एन के साथ रिएक्शन आना चाहिए, फिर आपको साइनाइड का हाइड्रोलिसिस पता होना चाहिए, फिर जो अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड बना उसका आपको हीटिंग इफेक्ट पता होना चाहिए, और आपको साथ में आइसोमेरिज्म के एप्लीकेशंस भी पता होनी चाहिए, तब जाके एक क्वेश्चन बनेगा। इसलिए आप कितना भी रट लो कोई आपका फायदा नहीं होगा जब तक समझोगे नहीं और देखोगे नहीं, Organic Chemistry में काम नहीं चलेगा, इसलिए बोला जाता है, ठीक है। डाई carboxylic acid को जब हम हीट करते हैं तो जब तीन कार्बन होते हैं, मतलब मेलोनिक ओम्स गैप्स होता है, ठीक है, ओ वाला ऑक्सैलिक, एम वाला मेलोनिक। तो जब मेलोनिक एसिड को लेते हैं तो एक CO2 बाहर, ये वाला CO2 बाहर हो जाता है और हमको एसिटिक एसिड मिल जाता है। ओम्स गैप्स, ठीक है, ऑक्सैलिक, मेलोनिक। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद होता है अपना सक्सिनिक, मतलब हम चार आ, कार्बन वाला डाई carboxylic acid ले रहे हैं। जब मैं इसको हीट करता हूं तो H2O बाहर निकल जाता है। क्यों? क्योंकि फाइव मेंबर्ड रिंग बनने की पॉसिबिलिटी होती है। तो फाइव मेंबर्ड रिंग हम बना लेते हैं, सक्सिनिक एनहाइड्राइड बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं? सक्सिनिक एनहाइड्राइड बना लेते हैं। तो तीन कार्बन था तो CO2 बाहर निकला, चार कार्बन हुए डाई carboxylic acid में तो पानी बाहर निकला। और अब मान लो मैं पांच कार्बन ले लेता हूं, मतलब मैं ग्लूटामिक एसिड ले लेता हूं, तो यहां से भी पानी बाहर निकलेगा क्योंकि सिक्स मेंबर्ड रिंग बन रही है। जब भी सिक्स मेंबर्ड और फाइव मेंबर्ड रिंग बनेगी तो रिएक्शन इसी रास्ते से आगे जाएगा।
अब मान लो मैं छह कार्बन ले लेता हूं तो क्या होगा, इस केस में एक H2O और एक CO2 बाहर निकल जाएगा, क्योंकि अगर हम वैसे काम करते तो सेवन मेंबर रिंग बनती। सेवन मेंबर रिंग बना सकते हैं क्या? नहीं। तो जब हम छह कार्बन वाला डाइकार्बोक्सिलिक एसिड लेते हैं तो साइक्लोपेंटेनोन बन जाता है। क्या बन जाता है? साइक्लोपेंटेनोन। तो जब हमने तीन कार्बन वाला डाइकार्बोक्सिलिक एसिड लिया था तो क्या बाहर हुआ था? CO2। चार और पांच हमने जब लिए तो क्या बाहर हुआ? H2O। जब हमने छह बाहर, छह कार्बन का डाइकार्बोक्सिलिक एसिड लिया तो क्या बाहर हुआ? तो बाहर हुआ अपना एक H2O का मॉलिक्यूल और एक CO2 का मॉलिक्यूल। ठीक है, तो समझ में आया ये हीटिंग इफेक्ट बहुत जरूरी है। एक कंपाउंड से दूसरा कंपाउंड बना के फिर उसका हीटिंग इफेक्ट पूछ लिया जाता है, तो हमको ये याद होना चाहिए। अब पूछा जा रहा है कि कितने number of CO2 molecule release होंगे जब हम इस रिएक्शन को कराएंगे। किस रिएक्शन को? इस रिएक्शन को, ठीक है ना। तो देखो यहां पे हमको एक चीज जो सीखने वाली है वो ये है कि ओजोनोलिसिस कराएंगे तो यहां से एक CO2 बनेगा, ठीक है, तो वो बाहर हुआ। क्यों? क्योंकि जब भी HCHO का फॉर्मेशन होता है और हमने ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस करा रखा है तो HCHO CO2 में और H2O में कन्वर्ट हो जाता है, ऑक्सीडाइज हो होके हो होके। तो एक यहां से, दूसरा इससे, तीसरा इससे, क्योंकि हर जगह पे आपका क्या बनने वाला है, फॉर्मल्डिहाइड से फॉर्मिक एसिड से CO2। तो एक दो तीन चार पांच छह। जब हम इसको देखेंगे तो ये कंपाउंड बनेगा। एक बार ओजोनोलिसिस होने के बाद बाकी सब तो CO2 बन गए, फिर ये कंपाउंड बना। जब हम बीटा कीटो एसिड को, बीटा कीटो एसिड को हीट करते हैं तो वो जो एसिड वाला पार्ट है उसमें से CO2 निकल जाता है। जैसे ये वाला CO2 निकल जाएगा, ये वाला CO2 निकल जाएगा, ये CO2 निकल जाएगा और ये CO2 निकल जाएगा। तो बीटा कीटो एसिड का हीटिंग इफेक्ट ये होता है कि एसिडिक वाले पार्ट में से CO2 CO2 गायब हो जाता है, ठीक है। तो ये CO2 गायब होने के बाद जो फाइनली हमारे पास बचेगा वो हमारे पास कुछ ऐसा बचेगा। क्या बचेगा? कुछ ऐसा बचेगा। तो 6 CO2 तो इधर से निकले, 4 CO2, ये अपना 7, ये 8, ये 9 और ये 10। तो इसका आंसर क्या हो गया? 10। तो ये एक बहुत शानदार न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन है। ये क्या है? बहुत ही शानदार न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। वोल्फ रीअरेंजमेंट बहुत शानदार सा, प्यारा सा, अनइंट्यूटिव सा रीअरेंजमेंट होता है ये। वैसे मोस्टली रीअरेंजमेंट अनइंट्यूटिव ही होते हैं, ठीक है ना। तो इस रिएक्शन में जब हम अल्फा डाइअजो कार्बोनिल लेते हैं, डाइअजो कार्बोनिल कंपाउंड को हम ट्रीट करते हैं, कैसे भी करा सकते हो आप, हीट दे के करा सकते हो, लाइट मार के करा सकते हो या कैटलिस्ट यूज करके करा सकते हो, तो एक कीटीन मिलता है। अब सॉरी, ये कीटीन क्या होता है? किटी, बिल्ली, वैसा क्या? नहीं नहीं नहीं, पर आप इसको याद रखते हो। वुल्फ रीअरेंजमेंट, वैसे तो वुल्फ भी एक एनिमल ही होता है और किटीन बन रहा है, तो वुल्फ और बिल्ली, वुल्फ बिल्ली रिएक्शन टाइप का इससे कुछ याद रख सकते हो। बिल्ली के दिमाग से एक पैटर्न बना सकते हो अपने दिमाग में, ठीक है, बिल्ली के नाम से। चलिए बहुत बढ़िया।
R C O C H N two पे जब मैं हीटिंग करता हूं या लाइट डालता हूं या ए जी टू ओ को एज अ कैटलिस्ट यूज करता हूं तो एक रीअरेंजमेंट हो जाता है और बन जाता है R C H double bond C double bond O, जिसको हम कीटीन बोलते हैं। कीटीन कैसा दिखता है? ऐसा दिखता है। कीटीन कैसा दिखता है? ऐसा दिखता है। और मजे की बात है कि N टू रिलीज हो जाती है। क्या हो जाता है? N टू रिलीज। आपको पता है कि ये N two is one of the best leaving group, ये वेरी गुड लीविंग ग्रुप है, ऑसम लीविंग ग्रुप है। तो इसकी टेंडेंसी रहती है उड़ने की। तो इसके मैकेनिज्म की हम बात कर रहे हैं तो देख ही लेते हैं। तो हमारे पास अभी ये कंपाउंड है R C O C H N two, ठीक है। अब ये N टू कैसा है? इधर प्लस इधर माइनस, तो ये नाइट्रोजन छोड़ेगा नहीं, ये बोलेगा भाई मैं तो कुछ नहीं जानता, मैं तो अपने इलेक्ट्रॉन इधर डालूँगा, तू अपनी देख। ये बोलेगा नहीं नहीं मेरे पास जगह ही नहीं है इलेक्ट्रॉन रखने की, मैं क्या करूँगा, तो ये अपने इलेक्ट्रॉन इधर डाल देगा, क्योंकि उसको उधर से नेगेटिव नाइट्रोजन से इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, वो झेल नहीं सकता, तो इलेक्ट्रॉन्स को आगे पुश करा देगा। जब वो इलेक्ट्रॉन को आगे पुश कराएगा तो कुछ इस तरह की स्पीशीज बनेगी। जैसे ही यहाँ पे N टू क्रिएट होता है तो N टू तो बोलेगा अब मैं जा रहा हूं, ये तूने बहुत बेकार काम कर दिया, N टू बना दिया, अब मैं यहां से निकल रहा हूं, अब तो मैं नहीं रुक सकता। तो N टू फुर्र हो जाएगा, उड़ जाएगा यहां से। तो नेगेटिव चार्ज किस पे रह जाएगा? कार्बन पे। अब ये कार्बन सोचेगा भाई नेगेटिव चार्ज है, ये N टू जा रहा है, मेरे पास तो वेकेंट ऑर्बिटल हो जाएगा, तो मैं नेगेटिव चार्ज भी लेके घूम रहा हूं, मैं वेकेंट ऑर्बिटल भी लेके घूम रहा हूं, नहीं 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 नहीं। तो कार्बन दुहाई देगा, आवाजें लगाएगा, बचा लो प्लीज, हेल्प कर दो, मैं बहुत अकेला अकेला फील कर रहा हूं, <coughs> मुझे डिप्रेशन आ रहा है, मुझे ये हो रहा है, मुझे वो हो रहा है। कौन मदद करने आएगा? ये कार्बन बोलेगा यार चल एक काम कर, इलेक्ट्रॉन मेरे को दे दे। वो बोलेगा अरे हाँ भाई बहुत बढ़िया, अपन एक बॉन्ड और बना लेते हैं, यहां मैं डबल बॉन्ड बना सकता हूं क्या? क्यों? क्योंकि बेचारे इस कार्बन के ऑलरेडी चार बॉन्ड बने हुए हैं। क्या बना हुआ है? चार बॉन्ड बने हुए हैं, तो अभी तो डबल बॉन्ड नहीं बन सकता। तो एक कार्बन और बचा है इसकी मदद करने के लिए, वो कौन है? ये। पर ये बहुत दूर दूर है, जैसे अभी हम लॉकडाउन है वैसे ये आर और इस सी एच माइनस के बीच में ये सी डबल बॉन्ड ओ बैठा है, आपस में ये बात कर ही नहीं पा रहे हैं। तो अब क्या किया जाए? ये कार्बन बोलता है देख भाई आर तू रहेगा हमारे ही कंपाउंड में, बस इधर से जो है ना टूट के ये बॉन्ड जैसे ही इतने इलेक्ट्रॉन इधर डालने शुरू करता है। अच्छा ये बॉन्ड ये इलेक्ट्रॉन इधर क्यों जा रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे डेल्टा प्लस है, तो यहाँ पे बहुत अच्छा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, तो ये इलेक्ट्रॉन इधर ही जाना चाहते हैं। तो ये सारी मदद करने के लिए बस आर जो है अपनी जगह बदल लेता है। क्या बदल लेता है? जगह बदल लेता है और टूट के इस कार्बन के पास चला जाता है। ठीक है, तो अभी सिचुएशन क्या है? C double bond O, C पे माइनस, यहां पे एक डबल बॉन्ड बनने की अब चांस आ गई है, क्योंकि इस कार्बन का एक बॉन्ड खाली है, तो ये माइनस चार्ज इधर से निकल जाएगा। ये इसकी जो एक वैलेंसी खाली बच गई, क्योंकि एक एच तो है ही, उधर क्या आ जाएगा आर। तो ये इसका मैकेनिज्म है। ठीक है, आगे चलते हैं। तो फिर जैसे अब हम इसको हीट करेंगे या कैटलिस्ट की प्रेजेंस होगी या जो भी होगा, तो ये जो अपना मुश्किल वाला स्टेप है, रेट डिटरमिनिंग जो स्टेप है, वो हो जाएगा और हमारा क्या बन जाएगा, कीटीन बन जाएगा। क्या बन जाएगा, कीटीन बन जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड मैकेनिज्म है, बताया भी मैंने, जल्दी जल्दी है, ठीक है ना, पर बेसिक फंडा फिलोसफी यही है कि ये N2 यहां से उड़ेगी, जिस कारण ये कार्बन अकेला हो जाएगा, इस कार्बन की मदद करने के लिए उसका भाई दूसरा कार्बन भागा भागा इसके पास आ जाएगा, तो अपना रीअरेंजमेंट हो गया। रीअरेंजमेंट क्यों? क्योंकि पहले ये जो आर है ये कार्बोनिल के कार्बन से जुड़ा था, फाइनल प्रोडक्ट में ये जो अपना आर है ये नॉन कार्बोनिल वाले कार्बन से जुड़ा हुआ है, इस वाले कार्बन से, तो इसको क्या बोलते हैं, रीअरेंजमेंट। चलिए, बहुत शानदार बात है। तो सिमिलरली जब हम इसका रीअरेंजमेंट करेंगे तो ये बाहर जाएगा, ये सी एच थ्री इधर आ जाएगा, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, हमारे पास बन जाएगा कुछ ऐसा। ये इसका मैकेनिज्म है, अब आप समझ ही गए, ठीक है। तो हमारे पास इस बार इस टाइप का कीटीन बनेगा, ठीक है। चलिए, हम ये कंपाउंड जो लेते हैं जिसमें N3 डायरेक्टली अटैच्ड है सी डबल वन ओ के साथ, जब हम इसको हीट करते हैं तो फाइनली हमारा क्या बन जाता है, अभी बताता हूं। देखो R C double one O N three को जब हम खोल के लिखेंगे तो ऐसा कुछ दिखेगा, तो ये एन टू बाहर, इसका काम ही है बाहर जाना, जहां पे भी N2 होता है निकल जाता है, फुर्र हो जाता है, तो ये बेचारा अब नाइट्रोजन अकेला पड़ जाएगा। नाइट्रोजन की मदद करने के लिए कौन आएगा, आर आएगा। तो फाइनल कंपाउंड क्या बन जाएगा, R N double bond C double bond O. क्या बन जाएगा, R N double bond C double bond O, ठीक है। ये भी हो जाता है। तो जब हम अजाइड लेते हैं N3 तो भी हमारा काम हो जाता है, ठीक है। इसको आइसोसाइनेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आइसोसाइनेट बोलते हैं। चलिए, बहुत बढ़िया। PHCOCl NaN3 के साथ आप रिएक्शन कराओगे तो ये N3 माइनस जाएगा, SNAE रिएक्शन के थ्रू क्या बना लेगा, ये P बना लेगा, which will be PH C double one O N three. जब हम इसको हीट करेंगे तो फिर क्या हो जाएगा, आइसोसाइनेट फॉर्मेशन हो जाएगा, जो कि बन जाएगा Q। फिर आइसोसाइनेट को जब हाइड्रोलाइज करेंगे तो बन जाएगा R, ठीक है। आया हमको समझ में। तो रिएक्शन करा के देख लेते हैं। तो PHCON3 SNAE मैकेनिज्म के थ्रू, ठीक है। फिर इसको जब हीट किया तो PH N double bond C double bond O, ये वोल्फ रीअरेंजमेंट के थ्रू, ठीक है, वोल्फ रीअरेंजमेंट के थ्रू ये काम हुआ। फिर जब हम इसका हाइड्रोलिसिस करेंगे तो हाइड्रोलिसिस करने पर यहां पे क्या होगा, H आ जाएगा, H आ जाएगा, इधर क्या होगा, OH आ जाएगा, OH आ जाएगा, एक कार्बन पे दो OH, अनस्टेबल, तो वो पानी बन के बाहर, एक ऑक्सीजन बच जाएगा, तो CO2 के साथ साथ अपने पास क्या बन गया ये एनिलीन, और यहां पे क्या बनेगा साथ में CO2, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड और एनिलीन का फॉर्मेशन हो गया। तो ये भी एक काफी अच्छा सवाल है। अब देखो, अब क्योंकि हम बहुत सारे chapters पढ़ चुके हैं ना, तो अब हम इस टाइप के धांसू वाले सवाल कर सकते हैं, ठीक है।
फॉर्मिक एसिड एक बड़ा अजीब सा कंपाउंड होता है, सारे एसिड जो काम नहीं कर पाते फॉर्मिक एसिड वो काम कर पाता है। इसका एक आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं। जब हम ऑक्सीडेशन रिएक्शन पढ़ रहे थे तो बार बार फॉर्मिक एसिड का नाम आ रहा था, टॉलेंस में भी फॉर्मिक दे रहा था, है ना, जबकि देना नहीं चाहिए। टॉलेन तो एल्डिहाइड का टेस्ट है, फिर ये फॉर्मिक ऐसा काम क्यों करता है? क्योंकि यहां पे एक एल्डिहाइडिक ग्रुप प्रेजेंट है। सर कैसे प्रेजेंट है? फॉर्मिक एसिड कैसा दिखता है? ऐसा दिखता है। ये मैंने जो येलो में सर्कल किया है, सर्कल तो नहीं है, जो भी है, ये क्या ग्रुप है? एल्डिहाइड है, तो एल्डिहाइडिक ग्रुप है। तो ये ऐसा कंपाउंड है जो एल्डिहाइड की भी कुछ कुछ प्रॉपर्टीज को शो कर देता है, क्योंकि इसमें एल्डिहाइडिक ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहां पे क्या हो रहा है भाई, इस एल्डिहाइडिक ग्रुप के कारण कुछ कुछ प्रॉपर्टीज इसमें अलग आ जाती हैं, तो थोड़ा सा एक्सेप्शनल टाइप का होता है ये। टॉलेंस रिएजेंट के साथ रिएक्शन कर लेता है, फॉर्मिक एसिड रिड्यूसिंग एजेंट की तरह बिहेव करता है और टॉलेंस रिएजेंट या फेलिंग सॉल्यूशन को रिड्यूस कर डालता है। पर बाकी एसिड जैसे एसिटिक एसिड या उसके बड़े भाई लोग, वो सब ये काम नहीं कर पाते, ठीक है। तो रिएक्शन कैसा होता है, H C O H plus A G two O, silver mirror आपको मिल जाएगा। H C O H plus two C U O, ये फेलिंग टेस्ट है, रेड ब्रिक प्रेसिपिटेट यहाँ पे हमको मिल जाएगा सी यू टू ओ का, ठीक है। तो ये बड़ा ही अननॉर्मल सा, अजीब सा नॉन एसिड टाइप का भी बिहेवियर करता है। कौन? Formic acid. ये छोटी सी इंफॉर्मेशन हमको यहाँ पे बतानी जरूरी थी, क्योंकि मैंने तब इसका रीजन नहीं बताया था, तो अब बता रहा हूं, ठीक है ना। तो यार ये हमारा carboxylic acid का भी रिवीजन खत्म हुआ। तो अगर हम समराइज करें तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें क्या थी भाई, एच वी जेड रिएक्शन जो हमने पहली बार सीखा, हीटिंग इफेक्ट जो हमने पहली बार सीखा, वुल्फ रीअरेंजमेंट जो हमने पहली बार सीखा, ठीक है। तो यार अगर आपको ये रिवीजन सीरीज अच्छी लग रही है, मेरे को पता है लग रही है, इतना सारा ढेर सारा हमको प्यार मिल रहा है, इतने सारे कमेंट्स आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं हमारे नंबर पे, आपको भी अगर कुछ बोलना है तो आप six three seven six four four zero five nine seven पर बता सकते हो, ठीक है। वहां पे आपके प्यार को सब मेरे पास पहुंच जाएगा, आप डायरेक्टली मेरे से कनेक्ट हो जाओगे, ठीक है ना। चलिए बहुत बढ़िया। तो यार आपको जो इतनी चीज पसंद आ रही है, जो यहाँ पे फर्स्ट टाइम है, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, आप प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और वीडियो को लाइक भी कर देना, आपको इतना अच्छा लगा है क्योंकि साथ में जो नेक्स्ट वीडियोस आएंगे, बहुत सारी नई नई चीजें esaral में चलती रहती हैं, उसको आपको टाइमली आप तक पहुंच जाए, क्योंकि टाइमिंग का एक बहुत इंपॉर्टेंट खेल होता है, तो बेल आइकन दबा देना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए, ठीक है। और जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूं कि पढ़ाई करो, प्रचंड करो, हमारी पूरी महाबलिदानी टीम आपके साथ पूरे जी जान से लगी हुई है। हर बच्चे को उसके ड्रीम तक पहुंचाने के लिए हम पूरी मेहनत कर रहे हैं। आप लोग भी हमारे साथ ऐसे ही डटे रहो। आपको और क्या चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन में आप डाल सकते हो। पिछले कुछ टाइम से आ रहा है कि सर क्वेश्चंस करा दो, डेफिनेटली उसका भी एक सेक्शन हम लेंगे, ठीक है। पूरी कोशिश रहेगी कि उसका भी हम सेक्शन ले पाए, है ना। मेरी तरफ से आपको बहुत सारी विशेस, ऑल द बेस्ट। और ये कोरोना कोविड नाइनटीन के टाइम पर खुद को सेफ रखिए, खुद को हेल्दी रखिए और सारी गाइडलाइंस फॉलो करते रहिए, ठीक है। तो पढ़ाई करो, प्रचंड करो, हम फिर मिलते हैं।